फ्रेंड्स, आपका अपने चैनल study4genius में स्वागत है। अ, दोस्तों आपको बता दें कि ये जो हमारा सेशन है ये सामान्य हिंदी का है और जो है कई सारे क्वेश्चन हम लोग जो है इस सेशन में करने वाले हैं। और देखिए आपको एक चीज़ और बता दें कि जो है हम लोग जो क्वेश्चन करेंगे तो उसका जो राइट आंसर होगा वो तो बताएंगे बताएंगे, साथ में जो भी और आपके तीन ऑप्शन रहते हैं ना उस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे विद डिस्कशन। तो चलिएगा फिर स्टार्ट करते हैं, आपका टाइम ज़्यादा ना वेस्ट करते हुए, और फिर चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन अपना। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि त्रिलोचन शास्त्री को हिंदी अकादमी का शलाका सम्मान कब प्रदान किया गया? तो बताइएगा त्रिलोचन शास्त्री को हिंदी अकादमी का शलाका सम्मान कैसा सम्मान है? तो देखिए हिंदी अकादमी में कई सारे जो है सम्मान प्रदान किए जाते हैं, जैसे आपका हिंदी साहित्य सम्मान हो गया, व्यास सम्मान हो गया, ठीक है। तो ये आपका शलाका सम्मान है। तो आपको बताना है कि त्रिलोचन शास्त्री को जो है कब सम्मान या प्रदान किया गया था। तो देखिए राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, आपके सामने चार ऑप्शन है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा उन्नीस सौ नवासी नब्बे, ठीक है। ऑप्शन आपका बी करेक्ट हो जाएगा। देखिए अब आ, इसमें कुछ बात कर लेते हैं, इसमें क्या होता है। देखिए त्रिलोचन शास्त्री को हिंदी अकादमी का शलाका सम्मान जो है आपको अठारह सौ अस्सी नवासी नब्बे में प्रदान किया। इसमें क्या होता है, इसमें जो है पाँच लाख की राशि प्रदान की जाती है। कितने राशि, कितने लाख की, तो पाँच लाख की जो है राशि प्रदान की जाती है और यह हिंदी अकादमी का सर्वश्रेष्ठ सम्मान है। निम्नलिखित में से कौन सा स्त्रीलिंग शब्द है? देखिए हमने आपको बताया था स्त्रीलिंग और पुल्लिंग शब्द कैसे पहचानते हैं। तो हम लोग कैसे पहचानते हैं, तो कैसा और कैसी लगाकर, ठीक है, कैसा और जो है कैसी लगाकर जो है हम लोग इस चीज़ को चेक कर लेते हैं। कैसा है तो आपका क्या है, पुल्लिंग है, कैसी है तो आपका क्या है, स्त्रीलिंग है। हमसे इसमें कैसी वाला लगा के चेक करेंगे क्योंकि स्त्रीलिंग पूछा है। कैसी नमक होता है क्या? नहीं होता ना। कैसी लौंग होता है? कैसी भात होता है? नहीं। कैसा भात होता है? कैसा पनीर होता है, ठीक, कैसी पनीर नहीं होता है। तो कैसी लौंग या कैसी लौंग है, ठीक है। तो आंसर आपका ऑप्शन क्या किस पे जाएगा, बी पे जाएगा। बिल्कुल आपका राइट आंसर बी हो जाएगा। लौंग एक स्त्रीलिंग शब्द है। अन्य स्त्रीलिंग शब्द आपके वाहिनी, दुधारू, पशु, ये सभी कैसे हैं स्त्रीलिंग शब्द में, जैसे कैसी वाहिनी, कैसी दुधारू पशु, ठीक है, या कैसी दुधारू पशु है, ऐसे। नमक पुरुषवाचक शब्द होता है, ठीक है, कैसा नमक होता है या कैसा नमक है, इस टाइप से। और भात जो है आपका तद्भव शब्द है। और पनीर शब्द आपका पुरुषवाचक है, पुरुषवाचक भी है और साथ ही साथ विदेशज भी है। चल-, चलिए नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा कामदेव का पर्यायवाची शब्द नहीं है? तो बताइएगा कामदेव का आपको बताना है, जो कामदेव का जो है पर्यायवाची शब्द जो है नहीं है। मनोज नहीं है, अं-, अनंग नहीं है, मनमत नहीं है, या फिर निलय नहीं है।
तो देखिए इसमें आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट आंसर आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? निलय हो जाएगा, ठीक है। देखिए निलय शब्द कामदेव का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो कौन कौन से होते हैं? देखिए कामदेव के पर्यायवाची शब्द में आपका देखिए मनोज होता है, अनंग होता है और मनमत होता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित किस वाक्य में अकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है? देखिए क्रिया दो प्रकार की होती हैं, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया, ठीक है। सकर्मक में जिसमें क्रिया साथ में रहती है, ठीक है, और अकर्मक में जिसमें क्रिया साथ में नहीं पाई जाती है। तो आपको बताना अकर्मक जिसमें क्रिया ना हो। मैं सोता हूँ, मैं पाता हूँ, उसने पीटा, उसने खाई। तो इसमें देखिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? अकर्मक क्रिया कौन सी है? तो देखिए इसमें राइट आंसर आपका हो जाएगा मैं सोता हूँ, ठीक है। क्या सोता हूँ, ठीक है, क्या लगा के इसको चेक किया जाता है, ठीक है, क्या लगा के हम लोग इसको चेक कर सकते हैं। देखिए तो इसमें राइट आंसर आपका हो जाएगा मैं सोता हूँ। अकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है। क्रिया के दो प्रकार होते हैं, सकर्मक, अकर्मक। अकर्मक क्रिया में कर्म का पता नहीं चलता है, ठीक है, और सकर्मक क्रिया में कर्म का पता चलता है। चलिए इसमें देखिए क्रिया का पता नहीं चल रहा है इसमें आपके कर्म में, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा गुणवाचक विशेषण नहीं है? तो बताइएगा। सच्ची बात, गुणवाचक विशेषण आपको बताना कि कौन किसमें नहीं है। सच्ची बात में नहीं है, मनो अनाज में नहीं है, गोल आंखें में नहीं है, या फिर गुलाबी रंग में नहीं है। तो बताइएगा गुणवाचक विशेषण किसमें नहीं है, मतलब कि उसे गुण का मतलब क्या होता है, क्वालिटी जिसमें ना बताई गई हो। तो इसमें करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा मनो अनाज, ठीक है। मनो अनाज क्या है आपका, गुणवाचक नहीं है। अब देखिए इसमें सच्ची बात, ठीक है, जैसे सच्ची बात आ गया तो आपका कैसी बात है, सच्ची बात है, झूठी बात है, तो आपका क्या है, गुण है, ठीक है। मनो अनाज, तो मनो अनाज तो आपका क्या है, ये विशेषण है ही नहीं। गोल आंखें, जैसे गोल आंखें, लंबी आंखें, ठीक है, इस टाइप से आपका विशेषण गुण हो गया। गुलाबी रंग, जैसे गुलाबी हो गया, नीला रंग, पीला रंग, ये आपका गुण होता है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, देखिए आपका बी हो जाएगा, गुणवाचक विशेषण। जो शब्द, अब इसकी हम लोग डिफिनीशन समझ लेते हैं। जो शब्द किसी संज्ञा या सर्वनाम का गुण, दोष, आकार, प्रकार, रंग, रूप, गंध आदि बताते हैं, वे शब्द गुणवाचक विशेषण कहलाते हैं। उदाहरण में जैसे आपका सुंदर हो गया, बलवान हो गया, लालची हो गया, रंग हो गया, ठीक है, कोई भी लाल, पीला, खट्टा, मीठा, ये सारे चीज़ें क्या होती हैं, गुण होती हैं, क्वालिटी होती हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पुल्लिंग शब्द है, तो बताइएगा। देखिए आपके एक स्त्रीलिंग शब्द होता है, एक पुल्लिंग लिंग शब्द होता है, ठीक है, और इसको हम लोग कैसा और कैसी लगा के चेक कर लेते हैं, ठीक है। मैंने आपसे पहले भी बताया था, अगर कैसा होगा तो कैसा होगा, तो ये आपका पुल्लिंग होगा, ठीक है। और अगर वहीं पे हम लोग कैसी लगा के चेक करेंगे तो कैसे होगा आपका, तो वह आपका हो जाएगा, आपका स्त्रीलिंग हो जाएगा, ठीक है। तो कैसा और कैसी का यही रोल होता है, इसको हम लोग लगा के चेक कर लेते हैं।
चलिए फिर नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या आपने इसमें बताइएगा पुल्लिंग शब्द कौन सा है? तो कैसा गिलहरी होता है, कैसा कोयल होता है, कैसा खटमल होता है, फिर कैसा मक्खी होता है। तो देखिए सुन के ही लग रहा है ना, क्या होगा, कैसा खटमल होता है, ठीक है। तो ऑप्शन आपका क्या क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। बाकी सब आपके स्त्रीलिंग है, जैसे कैसी गिलहरी या कैसी गिलहरी है, या कैसी कोयल है, या कैसी मक्खी है जो उड़ नहीं रही है, इस टाइप से, ठीक। चलिए रानी केतकी कहानी के लेखक हैं, बताइएगा रानी केतकी कहानी के लेखक जो हैं वह कौन है? ये तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। राम प्रसाद निरंजनी है, राम प्रसाद निरंजनी। देखिए आपके ऑप्शन दो हो गए इसमें, राम प्रसाद निरंजनी और राम प्रसाद निरंजनी। और ऑप्शन सी है सैयद इंशा अल्लाह खां या फिर सदल मिश्र। तो इसमें तो आपको सभी को पता है, ऑप्शन पे जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सी हो जाएगा, सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। और आपको बता दें कि भाषा योग वशिष्ठ के जो आपके लेखक हैं वह है राम प्रसाद निरंजनी, और प्रेम सागर के हैं लल्लू लाल, ठीक है। प्रेम सागर के लल्लू लाल हैं, यहाँ पे एक जगह लल्लू लाल होना चाहिए था, ठीक है। और नासकेतोपाख्यान के कौन है, वो आपके सदल मिश्र हैं। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से सही वाक्य की पहचान कीजिए। आपको पढ़ना है और पढ़ के ही आप इसको सही वाक्य के रूप में बता सकते हैं। जैसे दुश्मन ने गोले और तोपों में आक्रमण किया, आपको सही वाक्य पहचाना है। दुश्मन ने गोले और तोपों में आक्रमण किया, या फिर दुश्मन ने गोलों और तोपों से आक्रमण किया, या दुश्मन ने गोला और तोप से आक्रमण किया, या दुश्मन ने गोले और तोपे से आक्रमण किया। तो देखिए इसमें करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, दुश्मन ने गोलों और तोपों से आक्रमण किया, ठीक है। तो ऑप्शन आपका बी करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन, ठीक है, पढ़ के ही पता चल जाता है। जिसके द्वारा कर्ता कोई काम करता है उसे क्या कहते हैं? जिसके द्वारा कर्ता कोई काम करता है उसे क्या कहेंगे हम लोग? कर्म कहेंगे, करण कहेंगे, संप्रदान कहेंगे, या फिर अपादान कहेंगे। तो देखिए आपको बता दें उसको हम लोग क्या कहेंगे, उसको हम लोग करण कारक कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, करण कारक कहते हैं। देखिए अब आपको बता दें कि कारक कितने प्रकार के होते हैं, तो कारक आपके आठ प्रकार के होते हैं, ठीक है। हम लोग चीज़ों को समझते चलेंगे। अगर क्वेश्चन पूछा है कारक कितने प्रकार के होते हैं मुख्यतः, तो कारक आपको बताना है कि आप कारक जो है आठ प्रकार के होते हैं। कर्ता ने कर्म को करण से, संप्रदान के लिए अपादान से, यहाँ पे अपादान से का मतलब अलगाव से है, ठीक है। संबंध काकी के रारी रे, अधिकरण में पर, ठीक है, संबोधन है अरे। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी एकदम सीक्वेंस से, ठीक है। देखिए यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं, यहाँ पे भी करण से है और अपादान से है, बट क्या होता है यहाँ पे जो अपादान होता है अलग होता है। जैसे कि पेड़ से पत्ता टूट कर गिर गया, ठीक है, तो अलग हो गया ना, तो वहाँ पे आपको अपादान लगाना होता है, ठीक है। राजा ने जो है दान दिया तो वो चीज़ अलग हो गई, एकदम अलग हो गई, दान दे दिया, ठीक है। और यहाँ पे आपका से जो है वो कहीं ना कहीं चीज़ों को रिलेट कर रहा है, ठीक है, चीज़ें साथ में हैं, ठीक है। चलिए अगला है कि माँ की बहन संबंध को बताने वाला एक सार्थक शब्द कौन सा है? तो आपको बताना है, इसका संबंध बताना है कि माँ की बहन को हम लोग क्या कहते हैं, बताइए।
जो हमारी माँ है उनकी बहन को आप क्या कहते हैं? चाची कहते हैं, मौसी कहते हैं, दादी कहते हैं या फिर नानी कहते हैं? तो बिल्कुल एकदम राइट है। क्या हो जाए, क्या, क्या कहते हैं? मौसी कहते हैं, ठीक है। ऑप्शन आपका बी करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए माँ की जो बहन होती है उनको, उसको हम लोग क्या, उनको हम लोग क्या कहते हैं? मौसी कहते हैं। माँ की जो देवरानी होती है उनको हम लोग चाची कहते हैं। और माँ की सास को हम लोग दादी कहते हैं। और माँ की जो माँ होती है उनको हम लोग नानी कहते हैं। चलिए अगला है कि निम्नलिखित में समुदाय वाचक विशेषण है, बताइएगा। समुदाय वाचक विशेषण मतलब समुदाय का मतलब समझ ही रहे हैं कि चीज़ें कहीं ना कहीं समुदाय से रिलेटेड होंगी, मतलब जोड़े से, मतलब ग्रुप से रिलेटेड होंगी, ठीक है। तो प्रत्येक है, दूना है, तीन है या फिर चारों हैं। तो बिल्कुल देखिए चारों जो है आपका ना, चारों, तो चारों जो है आपका एक समुदायवाचक क्या है, विशेषण है। दिए गए पर्यायवाची शब्दों में से वाक्य में आए रिक्त स्थान के लिए सही शब्द चुनिए। तिरंगा भारत का राष्ट्रीय है, तो बताइएगा तिरंगा भारत का राष्ट्रीय है तो क्या है? निशान है, राष्ट्रीय निशान है, राष्ट्रीय पताका है, राष्ट्रीय चिन्ह है या फिर राष्ट्रीय ध्वज है। तो बिल्कुल तिरंगा क्या है? तो तिरंगा हम लोगों का राष्ट्रीय ध्वज है, ठीक है। ऑप्शन आपका डी करेक्ट हो जाएगा। अगला है कि इनमें से कौन माल गोदाम शब्द के समास विग्रह का सही रूप है, तो बताइएगा। माल गोदाम शब्द के समास विग्रह का सही रूप है, तो इसमें करेक्ट क्या हो जाएगा बताएँ। तो देखिए अगर इसकी बात कर ली जाए तो माल से गोदाम होगा या फिर माल बनाने के लिए गोदाम होगा या फिर माल के लिए गोदाम होगा या फिर माल और गोदाम होगा। माल गोदाम शब्द का समास विग्रह करना है। तो देखिए माल गोदाम का अगर हम लोग समास विग्रह करेंगे तो हो जाएगा माल के लिए गोदाम, ठीक है। अगर आपको कोई भी माल सामान रखना है तो उसके लिए आपको गोदाम की ज़रूरत पड़ती है, तो ठीक है, तो माल के लिए गोदाम, तो ऑप्शन आपका सी राइट हो जाएगा। ठीक है, माल गोदाम का समास विग्रह छः माल के लिए गोदाम होगा, ठीक है। इसमें तत्सम पुरुष का जो है प्रयोग हुआ है। तत्सम समाज का समास विग्रह करने पर इसमें कारक चिन्ह प्रकट होते हैं। अगला है कि लोकोक्ति और उनके सही अर्थ वाले जोड़े का विकल्प आपको ए से बी में मिलाना है, जोड़ा बनाना है, ठीक है। तो बताइएगा इसमें करेक्ट क्या हो जाएगा। गंगा गए गंगा दास, जमुना गए जमुना दास, या क्या है एक खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे। ये देखिए एक तरफ आपको लोकोक्ति दिए और एक तरफ उनका अर्थ दिया, ठीक है। का बरसा जब कृषि सुखाने, या फिर तेते पांव पसारिए जेती लंबी सौर। तो ऑप्शन ए का राइट क्या हो जाएगा? गंगा गए गंगा दास, जमुना गए जमुना दास, तो इसका क्या हो जाएगा? तो देखिए इसका आपका जाएगा सिद्धांतहीन व्यक्ति, ठीक है, सिद्धांतहीन व्यक्ति इसमें इसमें हो जाएगा, तो आपका ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, तो इसका क्या होता है? देखिए इसकी होता है अपनी असफलता पर खींचना, ठीक है, अपनी जो असफलता है उसी पे रिझाना, खींचना। का बरसा जब कृषि सुखाने, तो इसका होता है समय के बाद सहायता मिलना, ठीक है, मतलब समय जो बीत गया उसके बाद सहायता मिलना। का वर्षा जब कृषि सुखाने, ठीक है, मतलब कृषि जो है वह सूख गई है, फिर बारिश होने से क्या मतलब है, ठीक है, समय रहते जब वो चीज़ नहीं हो पाई है, तो ये आपका डी हो जाएगा। तेते पाँव पसार ये जेती लंबी सौर, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, आय के अनुसार खर्च करना, ठीक है। तो आपका सीक्वेंस क्या बनेगा, सीक्वेंस आपका बनेगा बी ए और डी सी, ठीक है, B A D C option आपका किसमें है, B A D C option आपका सी में है। चलिए ये सारी चीज़ें मैंने बताई दी। हिंदी अकादमी शलाका सम्मान की पुरस्कार राशि कितनी है बताइएगा। ये, ये क्वेश्चन देखिए आ चुका है पहले भी, और बताइएगा हिंदी शलाका जो आपका सम्मान है हिंदी का, हिंदी के फील्ड में जो दिया जाता है, इसकी पुरस्कार राशि कितनी है, आखिर कितनी पुरस्कार दी जाती है, एक लाख, तीन लाख, देखिए ऑप्शन दो हैं, तीन लाख या फिर पाँच लाख। तो बिल्कुल राइट आंसर आपका पाँच लाख हो जाएगा, ठीक है, पाँच लाख हो जाएगा। इसमें राइट जो राशि जो आपकी प्रदान की जाती है, प्रोवाइड कराई जाती है, वो आपका पाँच लाख है। हिंदी यह हिंदी अकादमी का सर्वोच्च सम्मान है, ठीक है, और यह सर्वप्रथम किसे मिला था, तो डॉक्टर रामविलास शर्मा जी को दिया गया था, ये भी आपको ध्यान रखना है। देखिए 2016-17 में प्रोफेसर मैनेजर पांडे को यह मिला है, और 18-19 में किसे मिला था उस टाइम पे, तो यह मिला था 18-19 में विश्वनाथ त्रिपाठी को मिला था, ठीक है। अगला है कि बहुत बढ़ा चढ़ाकर कही गई उक्ति वाक्यांश के लिए एक सार्थक शब्द चुनिए। बहुत बढ़ा चढ़ाकर कही हुई बात को हम लोग क्या कहते हैं, भूमिका कहते हैं, या फिर आपका प्रष्टव्य कहते हैं, या फिर अवैतनिक कहते हैं, या फिर अतिशयोक्ति कहते हैं। तो बिल्कुल आप सभी को पता है क्या कहते हैं, हम लोग अतिशयोक्ति कहते हैं, ठीक है। ऑप्शन आपका डी कही, डी जो है एकदम सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से पुष्टि मार्गीय भक्ति संप्रदाय की स्थापना किसने किया, बताइएगा। पुष्टि मार्गीय भक्ति संप्रदाय की स्थापना किसने की थी, रामानुजाचार्य ने की थी, या फिर आपका विट्ठल नाथ ने की थी, या फिर सूरदास ने की थी, या फिर वल्लभाचार्य ने की थी। तो देखिए इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा वल्लभाचार्य, ठीक है, करेक्ट आंसर आपका वल्लभाचार्य हो जाएगा। रामानुजाचार्य के जो आपका स्थापना किसने की थी, तो विशिष्टाद्वैतवाद ने की थी। विट्ठल नाथ की किसने की थी, तो अष्टछाप ने। सूरदास तो सगुण भक्ति धारा के थे, ठीक, कृष्ण भक्ति शाखा के थे। और वल्लभाचार्य ने जो है पुष्टि मार्गी भक्ति संप्रदाय की जो है स्थापना की थी। अगला कि निम्नलिखित में से सही वाक्य की पहचान कीजिए। आपको सही वाक्य की पहचान करना है। वह देर से सोकर उठता है, वह देर के साथ सोकर उठता है, वह देर तक सोकर उठता है, या फिर वह देर को सोकर उठता है। तो देखिए इसमें करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है, वह देर तक सोकर उठता है, तो ऑप्शन आपका बिल्कुल सी राइट हो जाएगा।
चलिए 90 से देखिए 23 तक आपका एक ये आपका गद्यांश दे रखा है, आप लोग इसको अपने अकॉर्डिंग पढ़िएगा और इसके आंसर भी देखिएगा, ठीक है। आ, आप लोग जो है वीडियो पॉज करके भी देख सकते हैं, तब तक हम इसको जो है आगे बढ़ा रहे हैं। और जब देखिए इसमें क्या होता है कि जो चीज़ दी है ना उसी के अकॉर्डिंग आपको आंसर देना रहता है, ठीक है। अपने मन से कोई आंसर नहीं देना है, इसमें जो चीज़ भी आपकी कही गई है आपको वैसे ही आंसर देते रहना है। तो तेईस तक हैं, ये आप क्वेश्चन देख रहे हैं और उसके कहीं ना कहीं आंसर भी आपको दिए हैं। पहले आप अपने अकॉर्डिंग आंसर देखेंगे, करेंगे, फिर जो है आपको आंसर तो इसमें फिर दिया ही है। चलिए तेईस हो गया, क्वेश्चन देख लेते हैं ट्वेंटी फोर। इसमें कहा गया है कि रस से भरा विग्रह का सामासिक पद इनमें से कौन सा है। रस से भरा विग्रह का सामासिक पद कौन सा है? तो बताइएगा, रस से भरा को हम लोग क्या रसीली कहते हैं, या रसायन कहते हैं, या रस पूरा कहते हैं, या फिर रस भरा कहते हैं। तो देखिए रस से भरा को हम लोग क्या कहते हैं, रस भरा कहते हैं, ठीक है। रस से भरा, रस भरा। चलिए फिर नेक्स्ट है कि कोई आया था वाक्य में कौन सा सर्वनाम भेद का प्रयोग हुआ है। देखिए कोई आया था में जो है आपको बताना है कौन सा सर्वनाम भेद का प्रयोग हुआ है। प्रश्नवाचक का है, या फिर पुरुषवाचक का है, निजवाचक का है, या फिर अनिश्चयवाचक का है। तो देखिए इसमें प्रश्नवाचक तो आएगा नहीं क्योंकि प्रश्नवाचक चिन्ह लगा ही नहीं है, पुरुषवाचक भी नहीं है, ना ही निजवाचक। इसमें आपका अनिश्चयवाचक कोई शब्द, देखिए ये शब्द, इस शब्द से आप पहचानिएगा कोई क्या है, कोई एक अनिश्चय शब्द है, ठीक है। तो ऑप्शन आपका डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 210 में निर्देशित है, तो बताइएगा जो आपका इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है उसका जो आर्टिकल है टू हंड्रेड टेन, दो सौ दस में निर्देशित क्या है, क्या है? संसद में प्रयुक्त होने वाली भाषा के बारे में है, या फिर विधानमंडल में प्रयुक्त होने वाली भाषा के बारे में बात की गई है, या फिर राज्य की राजभाषा या फिर राजभाषाओं के बारे में बात कही गई है, या फिर संघ की राजभाषा के बारे में बात कही गई है। तो देखिए उसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा विधानमंडल में प्रयुक्त होने वाली भाषा के बारे में बात कही गई है, ठीक है। तो ऑप्शन आपका जो है बी करेक्ट हो जाएगा। अगला है कि निरंतरता बोधक संयुक्त क्रिया का उदाहरण है, बताइएगा। निरंतरता बोधक संयुक्त क्रिया का उदाहरण है। निरंतरता बोधक, दे डालो, पानी बरसने लगा, बरसता रहता है, या पा लिया। निरंतरता बोधक मतलब काम जो है वह निरंतर चल रहा है। तो देखिए इसमें हो जाएगा बरसता रहता है, ठीक है, कंटिन्यूसली, ठीक है, बरसता रहता है जो आपका, ये आपका निरंतर काम चल रहा है यहाँ पे, तो ऑप्शन कहीं ना कहीं आपका बिल्कुल करेक्ट सी हो जाएगा। ठीक है, बरसता रहता है निरंतरता बोधक प्रयुक्त क्रिया का उदाहरण है। और क्रिया रचना के आधार पर दो प्रकार के सकर्मक अकर्मक का प्रयोग के आधार पर, देखिए आपको बता दें कि जो आपका रचना के आधार पर दो प्रकार का होता है, सकर्मक और अकर्मक, ठीक है। और प्रयोग के आधार पर पांच, जैसे कि आपका सहायक हो गया, पूर्वकालिक हो गया, नाम बोध का द्विकर्मक, संयुक्त क्रिया, क्रिया का क्रिया होती है, क्रियात्मक क्रिया होती है, ठीक है। अगला है कि सन उन्नीस सौ अड़सठ में हिंदी साहित्य को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, तो बताइएगा किसको दिया गया था। उन्नीस सौ अड़सठ में जो है साहित्य को जो है ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया था? रामधारी सिंह दिनकर जी को दिया गया था, या फिर सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी को दिया गया था, या फिर सुमित्रा नंदन पंत को दिया गया था, या फिर सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय को दिया गया था, बताएं। तो देखिए इसमें करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन आपका सी, सुमित्रा नंदन पंत को, ठीक है। उन्नीस सौ अड़सठ में उसमें सुमित्रा नंदन पंत जी को दिया गया था। और देखिए रामधारी सिंह दिनकर जी को उर्वशी के लिए दिया गया था उन्नीस सौ बहत्तर में, और सूर्यकांत त्रिपाठी को दिया गया था कितनी नावों में कितनी बार के लिए उन्नीस सौ अड़तालीस में, ठीक है। तो I think आप लोग समझ गए होंगे। और ज्ञानपीठ पुरस्कार की जो स्थापना का जो श्रेय है ये किसे जाता है, तो यह जाता है श्री साहू शांति प्रसाद जैन जी को, ठीक है। चलिए अगला है, निम्नलिखित वाक्य में आए खाली स्थान के लिए सही शब्द चुनिए। माँ ने बाजार से खरीदे, तो माँ ने बाजार से क्या खरीदे? माँ ने बाजार से जलेबियाँ खरीदे, माँ ने बाजार से साड़ियाँ खरीदे, माँ ने बाजार से एक छाता खरीदे, या फिर माँ ने बाजार से बहुत कुछ खरीदे। तो देखिए इसमें करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, माँ ने बाजार से बहुत कुछ खरीदे, तो ऑप्शन आपका करेक्ट डी हो गया। अगला कि दिए गए वाक्य के लिए अनावश्यक परसर्गों को हटाकर सही वाक्य छांटें। वह छत पर से नीचे को गिर पड़ा, बताएं। वह छत, अनावश्यक परसर्गों को हटाकर सही वाक्य आपको बताना है। वह छत पर से नीचे को गिर पड़ा, इसको हम लोग सही रूप में क्या लिखेंगे? वह छत पर नीचे को गिर पड़ा, बताइए, वह छत पर नीचे को गिर पड़ा, वह छत से नीचे गिर पड़ा, या फिर वह छत से नीचे को गिर पड़ा, या फिर वह छत पर नीचे गिर पड़ा। तो देखिए आपका कहने के रूप में आपका ऑप्शन बी सही जा रहा है, वह छत से नीचे गिर पड़ा, ठीक है। तो ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, बी करेक्ट हो जाएगा। नंददास इनमें से किस ग्रंथ के लेखक हैं, बताएं। नंददास इनमें से किस ग्रंथ के लेखक हैं? भावविलास के हैं, ललित ललाम के हैं, रसमंजरी के हैं, या फिर छत्रसाल शतक के हैं। तो देखिए इसमें करेक्ट आंसर आपका जाएगा रसमंजरी, ठीक है, ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट सी हो जाएगा, रसमंजरी। देखिए नंददास रसमंजरी के हैं, भूषण छत्रसाल दशक के हैं, मतिराम जो है आपके ललित ललाम के हैं, और देव आपके भावविलास से हैं। चलिए तो फिर आपका फिर देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। यह कि केंद्रीय हिंदी निदेशालय की स्थापना कब हुई थी? जो आपका केंद्रीय हिंदी निदेशालय है इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ तिहत्तर में, उन्नीस सौ इक्यासी में, उन्नीस सौ बावन में, या फिर उन्नीस सौ साठ में।
तो इसमें करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा 1960 में, ठीक है, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी रचना नरोत्तम दास की है? बताएँ। नरोत्तम दास की रचना कौन सी है? सदा सुदामा चरित है, या फिर हनुमान नाटक है, या फिर रुक्मणी मंगल है, या फिर जानकी मंगल है? तो देखिए इसमें भी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सुदामा चरित, ठीक है, ऑप्शन आपका ए करेक्ट हो जाएगा। अब आपको और भी बता दें, ठीक है, सुदामा चरित आपका जो है ये आपका नरोत्तम दास जी की रचना है, जानकी मंगल आपके तुलसीदास जी की है, रुक्मणी मंगल आपके नंददास की है, और हनुमान नाटक जो है आपका ये आदि कवि हृदय राम जी की है। अगला है कि निम्नलिखित में बहुवचन शब्द है, तो बहुवचन शब्द क्या है? डिबिया है, हीरा है, प्याला है, या फिर समाचार है। बहुवचन शब्द क्या है? तो देखिए बहुवचन शब्द आपका समाचार है, ठीक है, समाचार कैसा शब्द है? तो यह आपका बहुवचन शब्द है। क्वेश्चन आपका थर्टी फाइव है, लोकोक्ति और उनके सही अर्थ वाले जोड़े के विकल्प की पहचान कीजिए, ठीक है। तो देखिए इसमें आपको क्या बताना है, एक तरफ आपका वाक्यांश दिया है, लोकोक्ति दिया है, ठीक है, और एक तरफ आपको इसका अर्थ बताना है। पंचों का कहा सिर माथे, ठीक है, पंचों का कहा सिर माथे, इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका अर्थ क्या होता है? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर आपका होता है फैसला मानना, ठीक है। जैसे आपके पंच होते हैं, जैसे पंच सरपंच होते हैं, जब गांव वाँव में जब अगर कोई दिक्कत हो जाती है तो सरपंच लोग बैठते हैं, वहाँ पे जो है डिस्कशन होता है क्या सही है क्या गलत है, ठीक है। फिर वो जो चीज़ निकल के आती है उसको जो है लोग अपने माथे लगा लेते हैं, मतलब ठीक है आपने जो कहा हम वही मानेंगे, तो उसका मतलब हो गया फैसला मानना। हमारी बिल्ली हमी से म्याऊं, ठीक है, इसका मतलब होता है सहायता करने वाले पर रौब जमाना, मतलब जो आपकी हेल्प कर रहा है उसी पे उल्टा धौंस जमा रहे हैं, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा सहायता करने वाले पर रौब जमाना, तो ये आपका ऑप्शन डी हो गया। सहज पके सो मीठा होए, तो इसका मतलब हो गया समय पर ही काम पूरा होता है, ठीक है। सहज पके सो मीठा होए का मतलब होता है आप ऐसे बहुत ही परेशान रहते हैं कि ये इस ये हो जाए वो हो जाए, लेकिन जब सही समय आता है ना तभी वो काम होता है, समय पर ही काम पूरा होता है। ऐसे आप लोग जो है भटकते रहते हैं लेकिन काम पूरा नहीं होता है। बीती ताहि बिसार दे आगे की सुधि ले, तो इसका मतलब हो गया बीती बातें भूलकर भविष्य की सोचें। जो बीती बातें हो गई इन इन पास्ट में, ठीक, पास्ट में जो बातें हो गई हैं भूतकाल में, वह आप अब भूल कर अपने भविष्य की चिंता कीजिए, भविष्य के बारे में सोचिए। बीती ताहि विसार दे आगे की सुधि ले, मतलब आगे के बारे में सुधि लो, ठीक है। तो आपका सीक्वेंस जाएगा ए डी सी बी, ठीक है, A D C B, A D C B किस में है? तो देखिए ए डी सी बी तो इसमें हमें कहीं नज़र नहीं आ रहा है, ठीक है, ए डी सी बी कहीं नहीं है, ऑप्शन डी में भी नहीं है ए डी सी बी, ठीक है। आपका ऑप्शन आपका जाएगा ए डी और सी बी, ठीक है, ए डी सी बी आपका करेक्ट हो जाएगा, ए डी सी बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ए डी सी बी। चलिए ये देखिए यहाँ पे सही दिया है। कुंवर नारायण को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस वर्ष प्रदान किया गया था, बताएं।
कुंवर नारायण को जो है ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है वह किस वर्ष में प्रदान किया गया था? 2003 में या फिर 2005 में, 2001 में या फिर 2007 में? तो देखिए इसमें राइट आंसर आपका हो जाएगा 2005 में, ठीक है। कुंवर नारायण को ज्ञानपीठ पुरस्कार 2005 में मिला और इन्हें नई कविता आंदोलन का सशक्त हस्ताक्षर कहा जाता है। ये तीसरे सप्तक उन्नीस सौ इक्यावन के प्रमुख कवियों में शुमार रहे हैं। चलिए नेक्स्ट है कि निम्नलिखित वाक्य में आए खाली स्थान के लिए सही शब्द चुनिए। उद्यमी कभी भी हाथ पर नहीं बैठते हैं, वे तो कुछ करके ही दिखाते हैं। उद्यमी कभी भी हाथ पर सामान रखे नहीं बैठते हैं, या फिर कभी भी हाथ पर पैसे रखे नहीं बैठते हैं, या फिर कभी भी हाथ पर हाथ धरे नहीं बैठते हैं, या फिर कभी भी हाथ पर पैर रखे नहीं बैठते हैं। तो बिल्कुल आपको पता ही है, या एक आपकी कहावत है कि हाथ पर हाथ रखिए बैठना, ठीक है। तो वही हो जाएगा इसमें, उद्यमी कभी भी हाथ पर हाथ धरे नहीं बैठते हैं, ठीक है। ऑप्शन आपका सी करेक्ट हो जाएगा। और इसी के साथ आपके 37 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए साथियों। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा एंड भगवान करे आपका दिन शुभ हो। Thank you for watching this video.